वासब गाइज, I hope you are doing well, I am Veer, welcome to Stradler family कुछ दुनिया में ऐसे इंसान होते हैं जो जाने के बाद भी हमेशा इस दुनिया में जिन्दा रहते हैं उन्हीं में से एक है डॉक्टर भीम्राव अंबेड करजी एक ऐसा document तयार करके गए, जब अंग्रेज यहां से गए तो उनके द्वारा ये बोला गया था कि ये country जो है, ये बहुत सारे छोड़े छोड़े टुगडे में divide होने वाली है पर लेकिन जो document इन सब के द्वारा मिलकर तयार किया गया और सबसे बड़ा जो role play किया गया, वो किया गया भीम्राव अंबेड करजी के द्वारा तो ये जो document निकल के आज जिसको हम लोग हमारा सम्विधान बोलते हैं, constitution बोलते हैं वो इतना शांदा document है कि आज की date में भी हमारी country एक proper pattern में उसकी वज़े से चल रही है तो इनको इसलिए father of Indian constitution भी बुलाया जाता है या फिर architect of Indian constitution इन ही को बुलाया जाता है इन ही के द्वारा article 32 हमारे सम्विधान का heart and soul बोला गया था कि हाँ वो ही एक ऐसा article है जो कि हमारे fundamental right का अगर हनन होता है तो कहीं न कहीं हमारे साथ में खड़ा होता है और supreme court के तहट हम लोग जाकर अपने fundamental right के हनन के बारे में बात कर सकते हैं और उनको implement किया जाएगा यानि के individual personality को राज्य या free state से उपर रख दिया और जिसके base पर यहाँ पर आज की date में हम लोग शांदा तरीके से अपनी life को enjoy कर रहे है 14th April को हर साल इनका day अमबेड कर जैनती के रूप में celebrate किया आता है यह जो पैदा हुए थे 14th April 1891 में तो इनके बारे में आप लोग हलका सा idea रख सकते हैं कम से कम आप लोग को इतना तो पता ही होना चाहिए कि draft किसके द्वारा किया गया था हमारा समीधान क्योंकि जो समीधान आज किर में हमारी कंट्री में देखने को मिलता है उसी के बेस पर किसी religion, caste और सब चीजों से उपर उठकर हम सब equal तरीके से अपनी life को enjoy कर रहे है हर एक इंसान के पास में equal right होता है वोट डालने का आप लोग वोट डाल सकते है जाकर चाहिए आप लोग किसी कंट्री के प्राइमिस्टर भी क्यों ना हो पर लेकिन आप लोग लाइन में खड़ा होकर वोट डालनी पड़ेगी एक normal surgeon की तरीके से तो हर एक इंसान को equal treatment जो मिलता है वो इसी समिधान की वेज़ से मिलता है तो हलका सा idea आप लोग रख सकते हैं आईए अब नज़ डालते हैं आज के quiz के उपर सबसे पहले question पढ़िए सांत दिमाग के साथ में उसके बाद में question के answer दीजे और फिर जो मैं आप लोग question के answer दूँगा उसके साथ में match कीजे और उसके बाद में comment box में अपना score लिखिए ये होगा पुरा procedure सबसे पहले बात करते हैं आपर एक report के बारे में ये report किसके द्वारा release की गई है जिसमें ये बोला गया था कि लगबख 64 district बंगलादेश के वहाँ पर काफी जदे impact पड़ता है climate change और इसी के साथ में जैसे कि क्या हो गया ये हो गया cyclone, flood ये सी के साथ में ये फिर आप लोग बोल सकते हैं जो अलग-अलग तरीकी से सूखा पड़ता है जो भी हाँ पर ड्रोत वगरा आता है वो सारी जो चीज़े होती हैं तो उसके बारे में हाँ पर बात की गई थी तो ये report किसके द्वारा release की गई ये ये बु जो material होते हैं ये जो खतरनाक chemical होते हैं उनका पता लगा जा सकता है बड़ी ही आसानी के साथ में तो ये किस country के scientist के द्वारा इजात की गई थी इसी के साथ में आप लोग को बताना है ये विंक करके एक service थी जो की Google की parent company क्या है उस parent company का नाम आप लोग को बताना है first order deliver किया गया Canberra ये अस्टेले के अंदर ये अगर आप लोग कुछ प्रोडेक्ट मंगाते हैं तो कोई इंसान ने लेकर आए ड्रोन उसको लेकर आए तो ऐसा experiment यहां पर करा गया Google के द्वारा जूलियन असान का नाम कई बार आप लोगों नहीं सुना है आस्टेलियन बोन जो कि UK के अंदर थी महां से निकाल दिया गया और अरेस्ट कर लिया गया है तो किसके फाउंडर है यह आप लोगों बताने हैं पागिस्तान हाई कमिशनर के दोरा आप इसू किये है 2200 सीख प्लिग्रिमिस के लिए अभी एक फेस्टिवल से लिबेट करनी की बात की जारी ह है 12 से लेके 21 अप्रेल तक तो यह फेस्टिवल कौन सा है जिसके लिए हापर हमारी किंट्री के लिए वीजा इसू किये गये है और कहीं न कहीं एक तरीकी से रिलेशन को अच्छा करनी की डिरेक्शन में भी स्टैप उठाएगे हैं इंदरावती नेसल पार्क लोकेटिड ह है वीजपूर डिस्टिक तो वीजपूर डिस्टिक कोन से राज्य में लोकीटिड है यह आप लोग को बताने हैं आईए अब नज डालते हैं आंसर के ओपर जो कि आप लोग को मैच करने है और उसके बाद में कमेंट बोक्स में अपना स्कोर लेकना है यूनिसेफ के द्व यूट्यूब की मार्गेट में और 85% जो डेटा है आजके में हमारे फोन का वो हम लोग नोर्मली यूट्यूब के उपर ही खर्च करते हैं यह से के साइंटिस्ट के दौरा बोला गया था कि यह काफी खतरनाग जो केमिकल होते हैं उनके बारे में उनका पता लगाने की बा पट्रियर इंसान तक पहुचा सकता है विकलिक्स के फाउंडर है यह जूले निसांक इनका नाम आप लोग याद रखते हैं इसी के साथ में बैसाखी त्योहार को सेलिबेट करने के लिए हमारी कंट्री की सिरिजन को पागिस्तान के दौरा दिया गया है यहां पर यह रैफल है उसके बारे में अभी रिसेंटली एक स्टेप उठाय गया है गोर्मेंट के दौरा वह यह चाहती है कि जो आसाम राइफल है वह होम मिनिस्टी और आज के दि में डिफेंस मिनिस्टी दोनों के अंडर में आती है उसको यहां से निकाल कर ओंली डिफेंस मिनिस्ट के अंडर में लाए जाए ताकि direction किलियर हो सगे आप लोग समझ सकते हैं कि अगर दो बोसो किसी company में तो क्या होगा एक बोलेगा इधर को चलो दूसरा बोलेगा उधर को चलो तो उसकी वैसे काफी confusion देखने को मिलता है तो जो एक एक service man है उनके द्वारे हैं आपर एक service man welfare association यह बोला गया कि एक ही ministry के अंडर में रखो और वो है defense ministry तो यह काफी positive statement है देखते हैं क्या condition आगे निकल कर आती है आगे बात कते हैं आप international space station के बारे में यह दो जुड़वा भाई थे एक जुड़वा भाई में से एक जुड़व में कोई खासा चेंज यहाँ पर देखने को मिला नहीं यहाँ यहाँ पर आने वाले time में जो international space station है उस पर और ज्यादे research और study की जाएगी ताकि और ज्यादे चीजों के बारे में information पता लगाई जा सके तो यह एक study की गई है यहाँ पर जो कि आप लोग के सामने important study है इसका हलका साइडिया रख सकते हैं नेक्स यहाँ पर बात करते हैं एक काफी deadly disease के बारे में एक काफी खतरनाक situation क्रियेट हो रही है लगबग 90 species के वैसे wipe out हो चुकी है यह धरती पे से समागत हो चुकी है यह एक ऐसी disease है जो कि skin के ओपर impact डालती है और maximum जो पानी में रहने वाले जानवर है और खासकर जो वैसे भी कई सारे जानवर है अगर आप लोग देखेंगे खासकर focus दिया जा रहा है amphivian के उपर यह नहीं कि जो दोनों जगह पाए जाते हैं जमीन पर भी पाए जाते हैं और पानी में भी पाए जाते हैं ऐसी लगबग 90 species wipe out हो गी है एक disease की वज जो की खासकर जिसे mendak वगरा होगे ये mendak कैसे हैं जो पानी में भी पाए जाते हैं और जमीन पे भी पाए जाते हैं दोनों जगह पाए जाते हैं इनकी skin से लिगदी जो बीमारी है वो यह है कि हाँ पर अगर इनकी skin एक बार को बरबाद हो जे तो देखें ये skin के तो उसकी वज़े से जो चेंजिस यहाँ पर आ रहे हैं बीमारी की वेसे इनके हर्ट फैलियर होते हैं और उसके बाद में इनकी डैथ हो जाती है तो यह अभी इंफोर्मिशन यहाँ पर दी गई और बहुत बड़ा रीजन आप लोग बोल सकते हैं जो खासकर पॉलिशन फैल कर आ रही है तो यह इंफोर्मिशन यहाँ पर दीगे जो की हलका सा एडिया रख सकते हैं इसके बारे में जुरूर याद रखेगा यह वर्ल्ड ओर्गिनाजिशन फोर एनिमल हेल्ट एक्वेटी कोंफरेंस ठीक है तो यह चाली में यह अभी चीली में आप लोग को देखन के लाएगी तो कई सारी चीजे काफी स्लोस डाउन हमारी कंट्री में चल रही है खासकर अगर कंपेर करते हैं फरवरी से साथ में जनवरी को तो यहाँ पर अभी माइनिंग वगरा जो खुदा ही है और जो भी रो में टेल निकाला जाता है वो भी हाँ पर काफी कम हो गया ह 3.92 से 2% पर आगया है इसी के साथ में manufacturing जो activity है वो भी हाँ घट गया है अगर आप लोग यहाँ पर compare करेंगे तो यह तमाम चीजे जो हैं यहां तक बोला गया है कि manufacturing activity तो 20 महीने के बिलकुल low पर पहुँच चुका है तो यह condition है और पूरे growth की बात करें तो यह भी काफी कम ह आपर देखने को मिल रहा है तो यह काफी बड़ी बात आप लोग बोल सकते हैं क्योंकि देखिए अगर growth नहीं होगा किसी particular field में तो हम लोग क्या करेंगे employment generate नहीं कर पाएंगे employment generate नहीं कर पाएंगे तो फिर वो ही पूरी cycle चल जाती है कि demand रहेगी अगर आप लोग की market में demand है यहनिकर tomato market में अगर चाहिए अगर कोई खरीद रहे है अलू tomato की सबजी खाना लोगों को पसंद है तो क्या करेंगे market में जाएंगे tomato खरीदेंगे तो किसान क्या होंगे ज़्याद से ज़्यादा टमाटर अपने खेतों में लगाएंगे और फिर वो market में आएगा तो demand बढ़ेगी तो supply बढ़ानी पड़ेगी और supply बढ़ेगी तो ज़्यादे से ज़्यादा लोगों को implement जन्नेट होगा क्योंकि उसके लिए और ज्यादा लोगों के हाँ पर काम पर लगाना पड़ेगा तो ये पुरा procedure यहाँ पर hamper हो जाता है अगर हम लोग proper way में कोई ऐसी activity account ही चलने देते हैं उसकी वेज़से हाँ पर मानीजे क्या हुआ अभी recently काफी देखने को मिला NPA वाला problem ये निके non-performing assets बैंक से लोन लेते थे पर लेकिन जिस परपज के लिए लोन लेते थे उस परपज को साथ नहीं पा देते इसकी वेज़से वह NPA बन जाता था अभी N NPA की condition को सुधाने की बात की जा रही है काफी लंबे समय से तो वो भी बहुत बड़ा role play करता है बाकी demand and supply मैंने आप लोग को बताई दी international क्या impact डालता है वो भी large scale पर impact डालता है अगर available नहीं है आज की date में international में ढंक से अगर कोई activity आ रही है से dollar का price खट रहा है बढ़ रह जा रहा है तो यह भी तमाम चीज़े impact डालती है और monsoon का काफी बड़ा impact यहां पर होता है तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो हमारी country की गिनोंबे large scale पर impact डालती है आगे बढ़ते हैं आपर यह काफी important news आप लोग देखते हैं इसमें बात की जा रही है इंडिया और USA के relation क के बारे में देखिए एक तरीके से अगर माने USA की काफी side में हम लोग tilted हो चुके हैं यहनिके USA काफी pass में हम लोग जा चुके हैं जब से मोधी जी हाँ पर आये as compared to पहले के compare में इसी के साथ में आज की डेर में काफी कुछ हम लोग large scale पर export large scale material वगरा खरीद रहे हैं USA से खा strategic partner माना गया है और कहीं ना कहीं बिल्कुल इंडिया को ऐसे देख रहे हैं जैसे इनके netto का member हो यह एक तरीका defense organization है उसके member की तरीके से इंडिया को देख रहे हैं और arm export control act के तहीं पर कहीं ना कहीं इंडिया को preference दिया जा रहा है इसके बेस पर इंडिया को prioritize किया जा रहा है कि इंडिया के favor में हाँ पर काम किया जा रहा है अभी मसूद अजरवाला मुद्ध आप लोगो देखने को मिला USA ने आगे बढ़कर चाइना को कहीं ने कहीं बेजत किया all over world में तो वो condition देखने को मिली तो यह कहीं ने कहीं एक situation ऐसी create हो रही है कि हाँ हमारी साग भी all over world मे international level पर बढ़ रही है तभी ऐसे step यहाँ पर उठ रही है नेस्ट मैंने आप लोगों से YouTube के बारे में पुछा था यह एक American company एक प्लेटफोर्म है जहां पर आप लोग आकर पढ़ा सकते हैं कोई भी आप लोग के अंदर अगर quality है आप लोग को लगता है कि हाँ यह quality मेरे अं ने अंदर है और किसी को आप लोग बता सकते हैं तो आप लोग जरूर आईए देखिए यह इस तरीके से आप लोग से part-time में भी यूज़ कर सकते हैं खासकर अगर देख जाते हैं तो अपनी कोई भी quality है अगर आप लोग किसी कुछ सिखा सकते हैं कुछ पढ़ा सकते हैं क हमारे सम्विधान में Article 19 में आता है और Article 19 पार्ट थर्ड में आता है और पार्ट थर्ड है फंडामेंटर राइट जो कि 12 से 35 तक के बीच में आता है ठीक है तो यह information आप लोग आइडिया रख सकते हैं आईए इनल दालते हैं अपने अगले सेक्षन के और जो की काफी important है बात कते हैं नेसल इंटनेसल न्यूस की तो न्यूस जो निकल कर आ रही है आपर सोरी यह वाली नहीं यह वाली देखे आप लोग यह वाली न्यूस है पहले यहाँ पर हमारी कंटी में थ्री वाइस चांसलर अभी अपोइंट किया गये हैं अलग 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 उनिवस्टीज के तो देखे आप लोग को पता है modal code of conduct हमारी कंटी में लगा हुआ है यानिकि आदर्स आचार सहीता तो आदर्स आचार सहीता में अगर कोई भी काम यहाँ पर central government को करना है तो वो यहाँ पर election commission ओफिने से पोच करना पड़ेगा क्योंकि आदर्स आचार सहीता के चलते हुए central government के हाथ में पावर नहीं होती है क्योंकि यह एक तरीक से caretaker government होती है तो इसलिए हैं आपर election commission से पूचा गया और appoint करने की बात की जारी हैं आपर अलग-अलग three universities के vice chancellor तीनों university के नाम और इनके vice chancellor के नाम आप लोगो बताता हूँ सबसे पहले हैं आपर नजमा अक्तार यह vice chancellor बनाए गए जामिया मीलिया इसलामिया युनिवस्टी जो हमारी country में कापर है न्यू डहली में और यह एक female है तो इनके बारे में आप लोग या दखते हैं नजमा अक्तार आगे बात करते हैं आपर यह हैं संजीव सर्मा संजीव सर्मा vice chancellor बनाए गए हैं महात्मा गांधी central university in मोतिहारी कापर है बिहार के अंदर में यह जामिया मीलिया इस्लामिया कापर है यह डहली में है इसी के साथ में रजणीश कुमार सुकला इनको अपोईंट किया गए हैं आपर महात्मा गांधी अच्छे रिलेशन है और उसी को और जादा अच्छे स्केल पर ले जाने की बात कि जा रही है, कोपरेट करते हैं आपर प्लिटिकल, एकनोमिक और इंक्लूडिंग, या फिर कल्चा, उनको और लार्ज स्केल पर आगे बढ़ाने की बात की जा रही है, इंडिया हैं पर वेलकम कर जादा पारिसिपेस करने के लिए नीधर लेंड में एजे पार्टन कंट्री, जो कि 25 यहां पर CIDST, यह टैक सम्मिट होने वाली है, जो कि अभी आप लोग को देखने को मिलेगी, नीधर हली में अक्टूबर में इसी साल में, तो इंडिया हैं आपर वेलकम कर रहा है किसको नीधर लेंड को, दोनों पार्टन कंट्री हाँ पर मिलकर देखने को मिलेगा, और यह इसका 25 एडिशन है, तो इस तरीके से आपर इनके रिलेशन के बारे में हलका सा आइडिया रख सकते हैं, आगे चलता हूँ, आगे बात कते हैं अफगानिस्तान के बारे में, अफगानिस्तान से लिड़ी जो न्यूज हैं आपर आप लोगों पता है, तो वो एरिया तालिबान के काफी लार्ज स्केल पर कंट्रोल में हैं, और आज के डिट में कई सारी पावर भी अफगानिस्तान में देखने को मिलती है, तो अभी recently हाँ पर USA ने अफगानिस्तान को छोड़ने की बात की थी, पहले तालिबान के साथ नहीं बात की थी, अभी अफगानिस्तान की जो फोर्शीज हैं उनके साथ नहीं बात कर रहे हैं, तो तालिबानी हैं, उनके दोरा ओप्रेशन फटह स्टार्ट किया गिया है, तो यही बात यहाँ पर की जा रही है, अलाकि तालिबान जो अब तक अगर सर्दियों की बात करें, अब तक यहाँ पर लड़ रहा था, अफगान की फोर्स के साथ में, अब देखने वाली बात यहाँ पर यहाँ किस तरीक से मिलके काम कर पाते हैं, अगर यहाँ पर सही त तक इसको implement किया जाता है ओके आगे बढ़ते हैं नेक्ट यहां पर बात की जारी है 29 अबुदाभी इंटरनेसल बुक फेर हमारी कंट्री में इस तरीके से बुक फेर लगता है परगती मैदान में इसी तरीके से आप यह बात की जारी है आप उदाभी के अंदर यहां पर हमार हमारी कंट्री में जो भी डिगरियां यानिके जो भी आप लोग पढ़ाई करके जाते हैं UAE में उनको भी एकसेप्ट किया जाएगा ताकि जादे से ज्यादा लोग जाकर हाँ पर आसानी से काम कर सके वना बहुत बड़ी पोलम यहां पर निकल कर आ रही थी काफी कुछ य यह बात की जा रही है इलोन मस्क की कंपणी जिसका नाम है स्पेसेक्स उसका नाम आप लोगों ने सुना ही होगा एक इसी तरीके से आप लोग देखते हैं जैसे हमारी कंट्री में इसरो जो काम करती है वही यहां पर कुछ ऐसा काम इसके द्वारा किया रहा है यह साउदी परपच से हमारी कंट्री में इसरो करती है अभी रिसेंली आप लोगों को बता है आप लेकर चलने वाले है यह उपरेट कियाता है अरब सैट के द्वारा यह निके साथी अरेबियन सेटलाइट है आप टेक है तो यह आपर अभी काफी इंपोरेंट है खासकर इस पर्टिक याद रखेगा इनकी कंपणी है यह आपर स्पेस एक्स ओके तो यह था हलका सा इडियास के बारे में बाकी अगर बात की जाए यह है आपर ब्राइट वाइट रोकिट यह आप लोग यह आपर पिक्चर में इसको देख सकते हैं आप ठीक है तो यह काफी बड़ा रोल पिल पुदान से सुदान को अलग किया गया और यहाँ पर दो कंट्री बनकर पिक्चर में आई थी अभी यहाँ पर काफी लंबे समय से हाँ पर इनके खिलाप अंड्रेस चल ला था तो अभी इनको यहाँ पर उठाकर फेंगा गया और अब बोला गया कि दो साल तक लगबग य अगर आप लोग देखेंगे कई सारी उल्टी सीधी हरकते इनके द्वारा की गई है और खासकर इंट्रनेसल क्रिमिनल कोट के द्वारा भी हाँ पर इनको अरेस्ट करने के लिए वरेंटीशू किया गया था क्योंकि इनके द्वारा हुमिनिटी के खिलाप यह नहीं होता है कंगर घाटी नेसल पार कंगर घाटी नेसल पार को दूसरे नाम से पकड़ यता है जिसको बोलते हैं आपर कंगर वैली नेसल पार यह जो नेसल पार का दरजा दिया गहे था 1982 में और यह 36 गड़ में खासकर important क्योंकि बस्तर रिज़न बस्तर रिज़न वही रिज़न है जह तो इसके बारे में आप लोग को हलका सा idea होना चाहिए तो यह कहां पर बढ़ता है 36 गड़ के अंदर यहां पर अगर बात करें तो यह मैना आप लोग को देखने को मिलती है जो कि बस्तर हिल मैना के नाम से इसको पुकरा जाता है बस्तर हिल मैना और बड़ सेंचुरी जो काफी important है आपर by diversity large scale पर देखने को मिलती है waterfall वगएरा भी आप लोग यहां पर देखने को मिलेंगे तो large scale पर काफी important है यह इसकी location हो गई आए आगे बढ़ते हैं आगे जो आप लोग का आज political revision है यह जाकर निहारियेगा इसके बारे में हमारी country में regionalism, casteism, communalism और linguistism यह क्या होता है इनके बारे में detail में यह सारे सब्द समझाए गई हैं आप लोगो यह national integration करके हमारी जो polity है उसके अंदर एक chapter है यह आप लोगो जुरूर पता होना चाहिए और खास कर जिस तरीके सी हमारी country का माहोल बना हुआ है तो यह lecture काफी important हो जाता है निचे description box में link प्रोवाइड एक रादूँगा जाकर आप लोग देख लेना आईए नजर आलते हैं क्या कि हम लोगों ने डिसस किया इसके बाद में एक quiz होगा उसे यह पता चलेगा कितना आखे और कान खोल कर आप लोग lecture को सुनते हैं सबसे पहले हम लोगों ने जाना बीम राव अमेडिकर जी के बारे में एक quiz था answer आप लोगों के द्वारा अच्छे तरीके से देगे next हम लोगों ने जाना हाँ पर आसाम rifle के बारे में क्या है यहाँ पर पंगा चल रहा है इसको लेका इसके लाव हम लोगों ने जाना दो भाईयों के बारे में एक quiz बेज़ते दूसरे को धर्ती पर और देखा क्या changes आ रहे हैं उसका पता लगाया गया एक deadly disease जो कि यहाँ पर खतरना तरीके से participate करते रहना है एक question है यहाँ पर यहाई जो IIP है यह किसके दौरा यहाँ पर produce किया जाता है यहनि कि किसके अंडर में यहाँ आता है यह आप लोग question कांसर दीजे नेक्स हम लोगों ने बात कि यहाँ पर किसके बारे में vice chancellor के बारे में ठीक है तो यह इसके बारे में idea होना चाहिए तीन university के नए vice chancellor यहाँ पर appoint किये गे अच्छा center university का chancellor कोन होता है और यहाँ पर यहाँ पर यह state university है उसका chancellor कोन होता है यह question बताईए जरा आप लोग आगे बढ़ते हैं आप बाइलेटर रिलेशन इंडिया और निदर लेंड नेस्ट हम लोगों ने हाँ पर जाना किसके बारे में यह बात की जा रही है तालिबान और अफगानिस्तान का जो मुदा चल रहा है उसके बारे में हम लोगों ने समझा इसी के साथ में नेक्स्ट इंफर्मिशन आप लोग के सामने थी आपर 29 अबुदाभी इंटरनेसल बुक फेर और क्या इंडिया के और अबुदाभी के रिलेशन है वो तमाम आप लोगों बता होना चाहिए कल्चरली भी काफी कनेक्ट है फॉलकन हेवी रोकिट जो कि हाँ पर अभी लेकर जाने वाला है साथी अरीबे का सेटलाइट उसके बारे में जाना नेक्स्ट हम लोगों ने सुडान में जो प्रेजिडेंट की हालत है वो समझी एक नेसल पार और ये था आप लोग का पोलिटिका अरीव जन आईए नज़र आते हैं आज के क्विज के ओपर जो कि आप लोग को अटेम्ट करना है यहाँ पर बात की जारीए कि कौन सी कंट्री हमारी कंट्री को गैस्ट ओप ओनर का दर्जा दे रही है इंटरेसल बुक फेर में यह कुश्चन आप लोग को बताना है जो डैडली डिसिस के बारे में हम लोगों ने अभी बात की यह एंफिवियन पे काफी इंपैट डाल रही है तो कौन सी कंट्री के जो यहाँ पर साइंटिस टान के द्वारे यह पता लगा गया कि 90 से जादा परसेंट यहाँ पर जो डिस ने वो खतम हो चुकी है इसी के साथ में कौन सा हाई कोट है जिसने यहाँ पर अभी जिसमें प्यायल डायर की गई कि हाँ पर किसके अंडर में आना चाहिए आसाम राइफल उससे लिए जो केस था यूएस के लाव मेकर ने कौन सी कंट्री को यहाँ पर फोकस देने की बात की गिया इसी के साथ में कौन सी कंट्री के प्रिजिडेंट को यहाँ पर आउट ओव दा बोक्स किया गया है यानि के पिक्चर से हटा कर बार फेगा गया है कंगर घाटी नेसल पाक के बारे में आप लोगों पता होना चाहिए कहां पर लोकेटिड है उस रीजन का नाम बताना है जो कि 36 गड़ के अंदर पढ़ता है यह तो टोटल आज का डिसकसन आई होफ कि आप लोगों लेक्चर पसंद आगा लेक्चर पसंद आते तो लाइक करन यह जैहिन